हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टो कॉस्मिक हीलो मैं आज आपको बताने जा रहे हूँ सेजल के बारे में तो सेजल क्या है? सेजल एक मैजिकल हीलिंग टेकनीक है जिससे आप अपने डिजायर और विश्रस को मैनिफेस्ट कर सकते हैं सेजल कोड़ वर्ड में विश्रस लिखी जाती हैं जिससे हीलर और जो सेजल बनाते हैं वो अपनी युनिवर्सल फोर्स एनरजी में कोड़ वर्ड में अपने विश्रस युनिवर्स में सेंड करते हैं और उस पे मेडिटेट करते हैं जैसे एक paper है, मैंने एक paper पे, ये मेरी wish है, code word में, इस wish को लिखा है, इस पे मैं meritate करूँगे, अब मैं आपको बताती हूँ, की sigil बनाते क्या से हैं, एक piece of paper पे, white paper पे, कोई भी paper पे, आपको अपनी wish लिखनी है, और वो wish आपको present tense में लिखनी है, like, किसी को अगर wish है, कि किसी को job चाहिए, तो मुझे job मिल जाए, उसकी जोगे आपको लिखना है, मुझे job मिल गई है, like, I got a new job, present tense में लिखना है, अब मैं आपको बताऊनी की, एक normal letters को किस तरह से sigil में draw किया जाता है, यह मैंने एक साफ सा, normal paper ले लिया है, ठीक है, अब मैं इसमें अपनी विश लिखोंगी, I got a new job, camera बार-बार हिल रहा है, so I'm so sorry for that, friends, मैं अपनी विश लिख रही है, I got, new job within 10 days देखे, इस पे मैंने साफ साफ words में लिख दिया, I got a new job within 10 days, alright, अब इसमें जितने भी vowels हैं, उसको हम cut कर दिया, like, I cut कर दिया, O, E, A, O, I, I, E, A, बागी बच्चेवे words नीचे लिखेंगे, repetition को cut करते जाएंगे, G, और कहीं G है, नहीं, T, और कहीं T है, येस, एक T हमने यहाँ काट दिया, एक T हमने यहाँ काट दिया, N, और कहीं N है, एक N हमने यहाँ काट दिया, एक N हमने यहाँ काट दिया, कर दबली और कहीं डबली हो यह डबली होने यहां काट दया जै को और कहीं जै है नहीं है बी और कहीं बी है नहीं है ठीक है, एच, और कहीं एच है, नहीं है, ठीक है, डी, य, एस, आप एक बारी चेक कर ले, हमने सारे लेटर्स कट कर दिये हैं, सारे लेटर्स लिखती हैं, तो ये जी, टी, एन, डी, जी, बी, एच, डी, वाई, एस, ये आपके कोड़ वर्ड हो गये, अब इस कोड़ वर्ड को लिखना कैसे है, सिजल में, वह मैं आपको बताऊंगे, इस पे, I will draw, यहाँ जी था, यहाँ मैंने जी लिख दिया, अब हमारा आता है, टी, इस लाइन को हम थोड़ा एक्स्टेंड कर देंगे, बन गया, टी, फिर आता है, एन, इस लाइन को थोड़ हम और एक्स्टेंड कर देंगे, हमारा draw हो गया, एन, फिर आता है, डबली, फिर आता है, जे, यह लाइन है, यह लाइन है, यह एड हो गया, जे, देख हो, जे, फिर आता है, बी, अब हम बी कहां लिखेंगे, इसी लाइन में, हमने बना दिया, बी, फिर आता है, एच, इसको इससे जुड़ दिया, बन गया, एच, थोड़ा आगे लिखेंगे, ठीक है, फिर हमारा आता है, डी, यह डी, और डी, बना हुआ है, फिर हमारा आता है, यह यह यह, इस यह प मैद गया, फिर आता है, एस, अब हम इस S को कैसे बनाएंगे या तो हम इसी में कोई जगे ढूंढते हैं कि S बन जाए नहीं तो हम एक अलग से S ड्रॉव करते हैं अब यह हम छोटा ऐसा S कहां ड्रॉव करेंगे यह देखो यह हमने यह हमारा S बन गया यह हमारा कोड वर्ड बन लिया सिजल का ठीक है हमारी विश्या थी I got a new job within 10 days अब हमने इसको सिजल बना लिया सिजल में लिख दिया यह सारे वर्ड हमने कोड वर्ड में लिख दिया अब हम इस पे मेडिटेट करेंगे या तो इसको हाथ में ऐसे रखके मेडिटेट करेंगे इसको हम पूरे अच्छे से मेडिटेशन में विश्युलाइज करेंगे सिजल बनाने के बाद कम से कम आपको 10 तो 15 टाइम्स मन में बोलनी है आँख बंद करके सिंपल यह जो इमेज बनाई है इस इमेज को आँख में बंद आँखों में विश्युलाइज करना है बस उसके बाद हमें यह सिजल जो हमने पेकर बनाया है यह हमें बॉर्ण कर देना है और हमें यूनिवर्स को सरेंडर कर देना है उसके बाद एकदम से भूल जाना है सोचना ही नहीं है कि हमने सजल बनाया था हमने कुछ magical work किया है उसके बाद आप देखिये कैसे ये काग गरता है and you will definitely manifest the desire of you. Thank you, love and peace to you. For any suggestion, any guidance, you can contact me at Cosmic Healer at Cosmic Healer and the details which will be there in the description box. Thank you so much.